जिस तरह से इस किसान अंदोलंगों भी बदनाम करने की कोशिश या साजी चल रही है मुझे लगता है देश के प्रतिष्टा के लिए ठीक नहीं है किसालों के लिए ठीक नहीं है, हम सब के लिए ठीक नहीं सच सुनने से मोक्षपराप्त होता है हम तो छे साल से सच सुन रहे हैं जुटको भी सच मान रहे हैं जो सच बूलता है, जो सच लिटता है उसे गदार, देश द्रोही पुकारा जाता, भूल दिया जाता मुझे लगता है कि हमारे कानुन के किताब में से सब IPC धाराई खतम कर दी और सब देश द्रोही की धारा एक वोई रग दी है domestic violence हो तो भी देश द्रोह का मुगत्मा ठोक दे देखिए देश प्रेमी को है आमारे देश में अर्नब गोस्वामी जिसके वज़ा से एक निरपराज गर्टी महाराष्ट्रा में उसना अत्मत्या की कंद्ना रनावत यह देश प्रेमी है देश में किसान अंदोलन को दो महीने से उपर का समा हो चुका है पर अभी भी देश में अंदोलन जारी है भले ही सरकार ने इंटरनेट पर पाबंदी लगा दी हो पर इसको लेकर आवाज देश के अलगलग हिस्सों में उठती रहती है इस पार किसान अंदोलन के समर्थन में आवाज राजा सबा में उठी राजा सबा में विपक्षी नेता लगातार सरकार के खिलाफ आवाज उठा रहे है शिव सेना नेता संजे राउत ने राजा सबा में अपने भाशन में किसान अंदोलन का जिकर कर सरकार पर निशाना साधा सर राष्टे पती जी के अभी भाशन पर हम चर्चा कर रहे है कल धर्बंदर पदान जी यहां बोल रहे थे और बार-बार हमारी तरफ कटाक्षा करके हम यह बोल लेटे कि सच सुनो सच सुनने से मोक्ष पराप्त होता है हम तो 6 साल से सच सुन रहे हैं जुटकों भी सच मान रहे हैं लेकिन आज जो चल रहा है हमारे देश में जो माहूल है मैं देखता हूँ जो सच बोलता है, जो सच लिपता है, उसे गदार देश दोही पेके पुकारा जाता है, बोल दिया जाता है, कल इस बारे में चर्चा हम लोगों ने की दिविजे साम ने बहुत इस बारे में कहा है, सर जो सरकार से सवाल पूछेगा, उस पर देश दोही का मुकदमा जाता है, कितने नाम मैं आपको बता सकता हूँ, हमारे सदन में संजे सिंग, उसके उपर देश दोही का मुकदमा है, रादिप सरदेशाई जाने माने पत्रकार जिसको हमने सरकार ने पदमस्री दिया है, पदमपुरसकार सनमानित किया है, उसको हमने देश दोही बना दिया है, शक्ति थरूर जो United Nation में हमारे देश के प्रतिनी दी थे MP है कैमिरेट में थे उसको भी देश द्रोहिका उसको पर मुकदमा ठोग दिया है जो सिंगु बाड़र पर रिपोर्टिंग करने वाले मंजित सिंग, धर्मेंदर सिंग और भी ऐसे बहुत से पत्रकार या लेखक है उसको हमने इस कानून के तहट देश द्रोहिक के कानून के खिलब मुकदमा ठोग दिया है मुझे लगता है कि हमारे कानून के किताब में से सब IPC धाराय खतम कर दी और सब देश द्रोहिक के धारा एक वह रग दी है डोमिस्टिक फाइलेंस हो तो भी देश द्रोह का मुकदमा ठोग देगा पंतव्रधान मोदी हमारे लिए आधर्णिय है देश के प्रधान मंत्री चेकाम सन्मान करते करते रहेंगे उन्हें प्रचंड बहुमत मिला है देश चलाने के लिए हमें मानते है लेकिन बहुमत जो होता है वो अंकार से नहीं चलाया जाता बहुमत बड़ा चंचल होता है हमारे मराठी के एक संत है तुकाराम उसने कहा है निंदक आचे घर आसावे शेजारे उसका मतलब है जो आपका निंदक है जो आपके उपर किटिसाइद करता है आपको आईना दिखाता है वो आपके आसपास रहना चाहिए उसका घर आपके बगल में रहे लेकिन आज ऐसा है कि जो निंदा करे जो टिका करे आप उसको बदनाम कर देते हो जैसे किसान अंदोलंग जिस तरह से इस किसान अंदोलंग को भी बदनाम करने की कोशिस या साजी चल रही है मुझे लगता है देश के प्रतिष्टा के लिए ठीक नहीं है किसानों के लिए ठीक नहीं है आम सब के लिए ठीक नहीं है 26 जानेवारी लाल किले पर तिरंगे का अपमान हुआ उससे हमारे प्रधान मंत्री बहुत दुखी हो गया लेकिन लाल किले पर तिरंगे का अपमान करने वाला जो कोई दिफ सिद्धू है वो कौन है किसका आद्मी है उस बारे में तो आपने बता दे वो किसका अदमी है? उसको किसने ताप कर दी है? ये सुद्धू आप तक पकड़ा नहीं गया लेकिन दोसों से जादा किसान इस प्रकरड में तिहार जिल में बंध है और उनके उपर देश ड्रोह का मुकदमा चल रहा है इसी भाषन में संजेराउत ने मीडिया पर भी सवाल उठाए अपने भाषन में संजेराउत ने अरनब गोस्वामी और कंगना अरनावत का भी जिकर किया इसके इलावा उन्होंने उनके वाटसप चैट का जिकर भी किया सो से ज्यादा अंदोलक जो युवा है वो लापता है वो कहा है पोलिस ने उसका क्या किया उसका एंकाउंटर किया है क्या क्या मार दिया वो पता नहीं है तो यह जो है यह देश द्रोही है अपने हक के लिए लड़ते हैं लेकिन देश प्रेमी को है आमारे देश में नेशनल सिक्रेटी ऑफिशनल सिक्रेट संदरबात उस संदरब में उसने जो सामने लाया है पुरा ऑफिशनल सिक्रेट तोट दिया हमारा बालकोट स्ट्राइक के बारे में पहले से जानकारे सबको बता दी हां वो आपके शरण में है उसको आपका प्रोटेक्शन है यह आधर करते हैं हमारे महाराश्ट्रा से क्या लिखा उसके बारे में प्रकाजी के बारे में जो उसने पुरा जो आप संभाशन डायलोग आया है ना तो एक क्याबिनेट को भी ठीक नहीं है हमारे सरकार को ठीक नहीं एक मंत्री के बारे में एक ट्वे अंकर जिस भाशा का इस् उसको शरंडे रखी है तो यह जो चल रहा है यह नहीं चलेगा सर राष्ट्र पती जी ने अपने संभोधिन में कहा है भारत जब जब एक जूट हुआ है तब तब उसने असंभव से लगने वाले लक्षों को प्राप्त किया है एक जूटा की बात की है अगर यह बात सच है तो गत तिन महिनों से दिल्ली के सिमा पर किसान अंदोलन के एक जूटा तोड़ने में सरकार क्यों लगी है हदारों किसान गाजीपूर सिंगु वार्डर पर अपने हक के लिए लड़ रहे है और आप इस एक जूटा में आपको देश्ट रोह दिखता है प्रीज चेर्मन स चेर्मन सर ये पंजाब हर्याना और पच्चिम यूपी का किसान पूरे देश के किसानों की लड़ाई लड़ रहा है और पूरा देश उनके साथ है तो उनको देश जो है कहना ठीक नहीं ये पंजाब का किसान हमारा सिख भाई जब मुगलों से लड़ा तो हम उसे करोना वाइरस में लंगर बाट रहा था तो देश प्रेमी था लेकिन आज वो अपने हग के लिए लड़ता है तो खलिस्तानी हो गया जो देश रही हो गया ये कौन सान्या है आप उसको रोकने के लिए बॉर्डर पर खिले टोकते हो बड़े-बड़े बैरिकेट्स करते हो ये बैरिकेट्स, ये किली का जाल अगर आप लड़ा के बॉर्डर पर करते तो चिन की खुटर अंदर नहीं आती मैं आपको बताना चाहते हो 我 Нटेल नहीं है लेकिर ये अंदोलन जब तक जिन्दा है तब Tक हिंदुस्तान जिन्दाबाद रहेगा ये अंदोलन हमारी ताक क्या होगा पंजाब टोड़े रिपोर्ट